दिल्ली नगर निगम चुनाव 4 दिसंबर से होना है। इसके लिए सभी कैंडिडेट्स पूरा दमखम लगा रहे हैं, लेकिन इस चुनावी रण में उतरने वालों में से कुछ उम्मीदवार ऐसे भी हैं जो करोड़पति की लिस्ट में शामिल है। दरअसल एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स की एक रिपोर्ट सामने आई है। इसके मुताबिक दिल्ली नगर निगम चुनाव में बीजेपी के पास सबसे ज्यादा करोड़पति कैंडिडेट्स हैं। उसके बाद आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का नंबर है। जानकारी के मुताबिक सबसे अमीर कैंडिडेट्स की टॉप तीन की लिस्ट में दो उम्मीदवार बीजेपी के हैं तो एक कैंडिडेट आम आदमी पार्टी का है। रिपोर्ट के मुताबिक आम आदमी पार्टी के तीन उम्मीदवारों पर सबसे ज्यादा देनदारी है, जबकि दो निर्दलीय उम्मीदवार ऐसे भी हैं जिन्होंने अपनी प्रॉपर्टी शून्य घोषित की है। रिपोर्ट में कहा गया है कि एक निर्दलीय, एक कांग्रेस और एक बीएसपी के उम्मीदवार के पास सबसे कम संपत्ति है। रिपोर्ट के मुताबिक बीजेपी के दो सौ उनचास उम्मीदवारों में से एक सौ बासठ, आम आदमी पार्टी के 248 में से 148, कांग्रेस के 245 उम्मीदवारों में से 107 ने एक करोड़ से अधिक मूल्य की संपत्ति घोषित की है। एडीआर की रिपोर्ट में कहा गया है कि इस बार चुनाव लड़ने वाले हर कैंडिडेट की औसत संपत्ति दो दशमलव दो सात करोड़ रुपए है, जबकि नगर निकाय के 2017 में हुए चुनावों में 2315 उम्मीदवारों में हर कैंडिडेट की औसत संपत्ति एक दशमलव छह एक करोड़ रुपए थी। बीजेपी के दो सौ उनचास उम्मीदवारों में से हर कैंडिडेट की औसत प्रॉपर्टी चार दशमलव शून्य चार करोड़ रुपए है, जबकि आम आदमी पार्टी के दो सौ अड़तालीस उम्मीदवार से हर उम्मीदवार के पास तीन दशमलव सात चार करोड़ रुपए और कांग्रेस के 245 उम्मीदवार से हर कैंडिडेट के पास औसत प्रॉपर्टी एक दशमलव नौ आठ करोड़ रुपए है। बल्लीमारान वार्ड से चुनाव लड़ रहे बीजेपी के रामदेव शर्मा ने छियासठ करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति घोषित की है, जबकि मालवीय नगर वार्ड से बीजेपी की नंदिनी शर्मा ने उनचास दशमलव आठ चार करोड़ रुपए से अधिक की प्रॉपर्टी घोषित की है। वहीं करावल नगर से आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार जितेंद्र बंसाला ने हलफनामे में अड़तालीस दशमलव दो सात करोड़ रुपए से अधिक की प्रॉपर्टी घोषित की है। एडीआर ने जिन 1336 उम्मीदवारों के हलफनामों का विश्लेषण किया है, उनमें 556 करोड़पति हैं। अगर टॉप 10 अमीर कैंडिडेट्स की बात की जाए तो इसमें कांग्रेस का कोई उम्मीदवार नहीं है, जबकि बीजेपी के पांच, आम आदमी पार्टी के तीन और दो निर्दलीय कैंडिडेट्स हैं। आपको बता दें, 4 दिसंबर को होने वाले एमसीडी चुनाव में एक हजार तीन सौ उनतालीस उम्मीदवार चुनावी मैदान में है। ब्यूरो रिपोर्ट, दिल्ली तक।